Uttar Pradesh को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक और सौगात देने वाले हैं। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का उद्घाटन जालौन से करने वाले हैं। हमारे साथ जालौन से सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री भानु प्रताप सिंह वर्मा मौजूद हैं। सर, ये आपके संसदीय क्षेत्र से उद्घाटन होने जा रहा है, कितनी बड़ी सौगात है बुंदेलखंड के लिए?
सर्वप्रथम मैं देश के उसी प्रधानमंत्री जी को बुंदेलखंड की जनता की ओर से उनका स्वागत करना चाहता हूँ, उन्हें धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूँ कि उन्होंने 2014 के बाद जो बुंदेलखंड में जनता विकास के लिए तरस रही थी, किसी तरह से प्यासी थी, सारी चीज़ें थी, वहाँ काम नहीं हो रहे थे, उन्होंने केंद्र से योजना देकर उन्होंने काम प्रारंभ कराए हैं। विशेष रूप में मैं कह सकता हूँ कि 12 तारीख को देश के उसी प्रधानमंत्री जी बुंदेलखंड एक्सप्रेस का उद्घाटन करेंगे और जनता को समर्पित करेंगे। उन्होंने एक ही नहीं, ढेर सारे काम किए हैं उन्होंने। बुंदेलखंड के लिए उन्होंने जल जीवन मिशन दिया है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत कोई ऐसा बुंदेलखंड में घर नहीं बचेगा जिस घर में नल ना हो, नल के द्वारा जल, जनता को जल प्राप्त ना हो सके। क्योंकि हम जानते हैं कि कुछ सरकारें पहले रही हैं। देश के उसी प्रधानमंत्री पंद्रह में जब हमें मालूम है बुंदेलखंड से एक सांसद हैं, हमारे साथ के सांसद हैं पुष्पेंद्र जी, उन्होंने प्रधानमंत्री से अनुरोध किया था कि प्रधानमंत्री जी हमारे यहाँ पानी नहीं है और वहाँ की जनता परेशान हो रही है, किसी तरीके से पानी की व्यवस्था होना चाहिए। तो देश के उसी प्रधानमंत्री जी ने उस समय ट्रेन के द्वारा पानी बुंदेलखंड में भेजा था, लेकिन चूँकि वो, वो समाजवादी पार्टी की सरकार 2015 में होने की वजह से वो पन पानी बुंदेलखंड की जनता को मिलना चाहिए था, वो नहीं मिला था। वो चूँकि वह झांसी में खड़े खड़े वहीं ख़त्म कर दिया गया था, यहाँ तक कि उसे वहाँ जाके तालाब में पहुँच जाता, सारी चीज़ होती तो जनता को और वहाँ के जानवरों को प्राप्त होता। लेकिन देश के उसी प्रधानमंत्री ने उसकी चिंता करते हुए उन्होंने पेयजल के लिए सारी चीज़ों के लिए योजना बना रही हैं। मैं धन्यवाद इसलिए और ज्ञापित करता हूँ कि देश के उसी प्रधानमंत्री जी ने जो देश में दो डिफेंस कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं, एक तो दक्षिण भारत में तमिलनाडु में और दूसरा हमारे जो Uttar Pradesh में बना वो बुंदेलखंड में मिल रहा है। और वो डिफेंस कॉरिडोर, जिस डिफेंस कॉरिडोर में जो हमारी कंपनियां आएंगी, जो हमारे सेना को जिस चीज़ की आवश्यकता है, तोप से लेके छोटे छोटे कलपुर्जे तक, उस डिफेंस कॉरिडोर में फैक्ट्रियाँ वो सारी चीज़ों को बनाएंगी। मैं जिस देश के उसी प्रधानमंत्री ने जिस विभाग का दायित्व मुझे सौंपा है, हमारा प्रयास रहा है कि किसी न किसी तरीके से इस विभाग से कुछ ना कुछ बुंदेलखंड में ऐसा हो जाए जिससे बच्चों को उसका लाभ मिल सके। तो मैंने Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी को एक पत्र लिखा, उनसे अनुरोध किया था कि डिफेंस कॉरिडोर में जो ज़मीन है ग्यारह सौ एकड़, उनमें से बीस एकड़ ज़मीन हमारे विभाग को दे दीजिएगा, जिससे हम वहाँ एक टेक्निकल सेंटर खोल सकें। देश में धन्यवाद देना चाहता हूँ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को कि उन्होंने भी वो ज़मीन हम लोगों को मुहैया करा दी है। अब हम शीघ्र ही उसमें टेक्निकल सेंटर जो बनेगा, उसमें टेक्निकल सेंटर बनने के बाद बुंदेलखंड के बच्चे वहाँ ट्रेनिंग लेंगे। हाई टेक में ट्रेनिंग लेने के बाद वो चाहेंगे तो नौकरी करेंगे, वो चाहेंगे तो योजनाओं का लाभ लेके, लोन लेके अपनी खुद की फैक्ट्री लगाएंगे और अगर ट्रेनिंग लेने के बाद चाहे तो डिफेंस कॉरिडोर में जो वहाँ फैक्ट्रियाँ लगेंगी उसमें जाके काम करेंगे।
चूंकि बुंदेलखंड को Uttar Pradesh का सबसे पिछड़ा इलाका माना जाता है, अब इस बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की सौगात के बाद और डिफेंस कॉरिडोर के आने के बाद, हालांकि डिफेंस कॉरिडोर आने में भी वक्त है, लेकिन इस बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के बाद कितना असर बुंदेलखंड में खासतौर से विकास को देखने को मिलेगा और जो पिछड़ापन है वो कैसे दूर होगा?
बिल्कुल पिछड़ापन है, जब आप समझते हो कि जहाँ आवागमन के साधन हो जाते हैं, सारी चीज़ें हो जाती हैं, तो जितना जो रोड बुंदेलखंड एक्सप्रेस का निकल रहा है उसके किनारे सब फैक्ट्रियाँ लगना है। अभी भी जगह जगह एक बार के मतलब एक प्राइवेट लोग जगह लेना प्रारंभ कर दिए हैं, उनके किनारे जब फैक्ट्री लेंगे तो निश्चित हमारा बुंदेलखंड का जो नौजवान इधर उधर भागता था तो निश्चित हमने कहा ना ट्रेनिंग लेके वहीं काम करेगा। वो बुंदेलखंड का चौहवीं विकास देश के उसी प्रधानमंत्री जी कर रहे हैं, हमारे योगी जी उसमें सहयोग करके वो अपना सारा पूरी पूरे जो उनका सौ सौ दिन जो अभी हुए हैं, पाँच साल उनको गुजारे हैं, बड़े वहाँ कानून व्यवस्था भी अच्छी उन्होंने रखी है, जिस वजह से बाहर के लोग भी वहाँ काम करना चाहते हैं। तो बुंदेलखंड में इतनी सारी फैक्ट्रियाँ सब कुछ लगे तो बुंदेलखंड का चौहवीं विकास होगा।
क्योंकि आप बुंदेलखंड से कई बार के सांसद हैं, Akhilesh Yadav कह रहे हैं, खासतौर से विपक्ष के तमाम सारे नेता कह रहे हैं कोई विकास नहीं हुआ है, चाहे जिस क्षेत्र की बात करें चाहे जिस मोर्चे की बात करें।
विशेष रूप से अब वो आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश जी की आप बात कर रहे हो, अखिलेश जी कभी Uttar Pradesh में नहीं पढ़े, देश में नहीं पढ़े, पढ़े होंगे बचपन में, इसके बाद विदेश में पढ़े होंगे, विदेश में पढ़ के आए हैं, तो उन्हें गरीब का दुख मालूम नहीं है, उन्हें दर्द मालूम नहीं है कि झोपड़ी में रहने वाला किस तरीके से रहता है, कैसे खाता कैसे पीता। हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्हें मालूम है, वो गरीबी से उभर के आए हैं। हमारे मुख्यमंत्री, उन्हें मालूम है कैसे निकल गए। तो उन्होंने वो ढेर सारी योजनाएं बनाई जो छोटे से ज़मीन से ज़मीन जुड़ा हुआ व्यक्ति, मजदूर से मजदूर, उसे कैसे उसे लाभ मिल सके, कैसे प्रगति कर सके, क्योंकि वो जब तक प्रगति नहीं करेगा प्रदेश आगे प्रगति कर ही नहीं सकता। जब प्रदेश प्रगति नहीं कर सकता तो देश आगे प्रगति नहीं करेगा। इसलिए उन्हें मालूम है कि हम इन सारी चीज़ों को उठाना छोटे छोटे लोगों को, तो उनके लिए आवास व्यवस्था, शौचालय व्यवस्था, गैस व्यवस्था, किसानों को किसान सम्मान निधि, ढेर सारी योजनाएं उन्हें दी जा रही हैं। आज हमारा गरीब व्यक्ति कोरोना से परेशान रहा, उसे फ्री में अनाज दे के किसी तरीके से भूख से ना मरे, क्योंकि सौ साल पहले लोगों जो रिपोर्ट आई थी उसमें कहा गया था कि बीमारी से तो लोग कम मरे थे, लेकिन भूख से ज़्यादा मर गए थे। देश के उसी प्रधानमंत्री को इसकी चिंता थी कोई भूख से ना मरे, इसलिए उन्होंने इस पर कंट्रोल किया है। और आज मैं प्रधानमंत्री जिस तरीके से काम कर रहे हैं, मैं बुंदेलखंड की जनता की ओर से, Uttar Pradesh की जनता की ओर से उनका अभिनंदन करता हूँ। और निश्चित उन्होंने जो हमारे यहाँ स्वागत किया, एक्सप्रेस की है, और विशेष उसे बुंदेलखंड का चौमुखी विकास होगा।
एक आखिरी सवाल है, चूंकि जालौन में एक कार्यक्रम है, जालौन के ही आप सांसद हैं, केंद्रीय राज्य मंत्री भी हैं, आप अपनी ओर से तैयारियों की किस तरीके से जश्न की तैयारियां कर रहे हैं, किस तरीके से वहां पे पीएम के स्वागत की तैयारियां कर रहे हैं, क्योंकि पूरा मोर्चा आप ही के ऊपर होगा।
विशेष रूप से कल मुख्यमंत्री जी को वहाँ आना था, मैं पहुँच गया था और सारी चीज़ें, और एक बार बुंदेलखंड एक्सप्रेस पे मैंने दौड़ा भी किया है, देखा है कहाँ क्या सारी चीज़ें हैं, और एक महीने पहले भी दौड़ा था, सारी चीज़ें एक बार देखी थी कहाँ क्या सारी चीज़ें हैं, तो उसमें भी ये सारी चीज़ें हम लोग देख के उनके कार्यक्रम की तैयारियाँ हो रही हैं और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता बड़ी जोर शोर के साथ लगे हैं। हम लोग वहाँ बैठक और अभी बीच में फिर मुख्यमंत्री उसकी समीक्षा करने के लिए आ रहे हैं, हम लोग पहुँच जाएंगे, उनके साथ समीक्षा करेंगे, उसके अलावा भी समीक्षा करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी क्या और बुंदेलखंड के सारे लोग, जनता वहाँ जाकर प्रधानमंत्री का स्वागत करें, इसके लिए हम लोग लगे हुए हैं।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री और जालौन से सांसद भानु प्रताप सिंह वर्मा, जिनका कहना है कि बुंदेलखंड में एक्सप्रेसवे आने के बाद चहुमुखी विकास होगा और वहां पर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के साथ साथ एमएसएमई मंत्रालय भी टेक्निकल सेंटर खोलने की तैयारी कर रहा है। कृष्ण विपिन के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।